अगर वाइस आप लोग अपनी यूटूब वीडियो के थमनिल में आउटलाइन को अगर यूज करते हैं तो उसके बाद जो आपके थमनिल पर क्लिक करके वीडियो को वाश करने के लिए मजबूर हो जाएगा अगर आपके वीडियो को बनाया गया तो फिर आपकी वीडियो को बताने वालों कि कैसे आपनी यूटूब वीडियो के थमनिल में आउटलाइन को यूज कर सकते हैं सबसे पहले आप लोगों को जरौत पड़ीगी एक अपने फोटो की बना लीजिए अपनी जो भी फोटो जैए उसे पी एंजी में कर लीजिए ठीक है जो इसके बाद में आप लोगों को पिक्सल अपन करना पिक्सल अपको डारक्ली गूगल प्लेश्टोर पे मिल जाता है यह तो आपको पताई होगा ठीक है और उसके बाद में यहाँ पे आप लोगों को अपने थमनिल का बैक्ग्राउंड सेलेक्ट कर लेना जो जो इस और आप लोगों को अपनी इमेजस बनानी है वह आप ले लिजीगा तो मुझे जो लेना वैक्राउंड वह यह वाला है तो मैं एक कालरफुल बैक्राउंड ले लेता हूं कोई भी ले लेंगे चलेगा ठीक है मैंने यह ले लिया है ओके एंड इसके बाद में यहाँ पे अ एंड फोटो पेंजी किदर गई आप लोगों को अपनी फोटो फोर्मेट पेंजी में लेना ठीक है माई इमेज पेंजी यह एंगी तो यहां पर जैसे कि मैं इस वाले फोटो उसको ले लेता हूं इसको आप सेलेक्ट कर ले जीका अपनी फोटो जो भी है इसके बाद में लिखा देता हूं कि यूटू अ कि अ कि थाम नेल ठीक है आप इतना जो भी लिखना चाहिए वो लिख सकते हैं ठीक है आप मैं इसको फॉंट बगरा चलेक्ट कर लूँगा यह सारा काम करने ना यह तो एक अलग्छी जो जाती है मैं इसमें आपको समझा मूने ठीक है थाम दी और यह देखें ठीक है आप इसमें कलर बगरा कुछ भी लगा सकते हो इस्टॉक बगरा यूज कर सकते हो और जो भी जैसे भी श्रॉक चाहिए वह डाल सकते हो लिख फिलाल मेरा काम है यह पर यह थमनिल में आउटलाइन को कैसे लगा है ठीक है तो उसके लिए एक अपने अपने जितना आपको वैस्ट लगे उसना उतने नमबर तक इसको इनकीरीच कर सकते हैं प्लस से बढ़ेगा माइनस से घटेगा तो यहां पर देखो मैं ब्लेक कलर की उसका सकता हूं ब्लू कलर की कोई भी श्रॉक में यूज कर सकते हूं ठीक बहुत सारे लोग जो बहुत ही ज्यादा इंपर्टेंट होता है अगर आप लोग यूज करना चाहें तो काफी इंपर्टेंट है अगर नहीं करें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है लेकिन यूज करोगे तो थोड़ा सा बैतर लगता है और यहां से आप लोग जो अपने फोट उसके कलर सकते हो इस शेरूर कीजिए लग और चैनल पर पहले बार है तो सबस्टेप करके वेल आइकून को प्रेस भी कर दीजिएगा तो चेलिए गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में